Hello जी, हेलो, क्या हाल चाल। तो आज आइए कर लेते हैं शुरू अपना skincare routine जो है डिटेल्ड में and simple skin care routine. तो सबसे पहले नहाया था, बालों में मैं लगा रही हूँ यहाँ पे लॉरियल का सीरम, बहुत अच्छा सीरम है, स्टिकी नहीं है, आपके बालों को ये फ्रिज फ्री रखता है और डिटैंगल्ड रखता है। मेरे बालों में टैंगल होने का बहुत टेंशन रहता है यार, बहुत अड़चन होती है मेरे बालों में, बट इस सीरम को लगाने के बाद ना मुझे बिल्कुल भी टैंगल की कोई भी परेशानी नहीं होती, मेरे बाल बहुत स्मूथ, सॉफ्ट और सिल्की रहते हैं। तो चलिए इस नीम कॉम से कर लेते हैं अपना कॉम। ये मेरा फेवरेट कॉम है टू डीटैंगल my hair, और इसके साथ साथ डीटैंगल तो होते ही हैं मेरे बाल, और इसके साथ साथ मेरे बालों को मिल जाती है नीम की गुडनेस, क्योंकि नीम वुड का जो कॉम होता है वो बहुत अच्छा होता है आपके स्कैल्प के लिए, आपके बालों के लिए। तो देखिए यहाँ पे कोई बाल मेरा नहीं निकला, शायद एक आधा कोई बाल निकला होगा। मैं आपको वही शो करने की कोशिश कर रही थी कि जो ये है कॉम वो बहुत इफ़ेक्टिव है। इसके बाद अब हम जो है हम यूज़ करेंगे अपना, अभी तो क्या ही कर रही हूँ मैं, तो चलिए इधर लगाते हैं टोनर। तो टोनर से स्टार्ट करते हैं, मैं अपना skincare कर रही हूँ स्टार्ट। तो टोनर जो है ये एल्प्स गुडनेस का है, मुझे बहुत पसंद है क्योंकि टी ट्री ऑयल इसके अंदर है, टी ट्री की गुडनेस इसके अंदर है। So I love this toner because ये मेरी पिगमेंटेशन को बहुत हेल्प करता है, मेरे स्किन को हेल्दी रखता है और रिफ़्रेश शो करता है। यहाँ पे अपना चेहरा देखते देखते मुझे दिख गया कि यार मुझे ज़ख्म हो गया था, ये मुझे कुछ ना इरिटेशन टाइप हुई थी और थोड़ा सा मेरे को यहाँ पे वूंड हो गया था। इसके बाद vitamin C serum which is my really favourite and OG in my vanity, ये मैं यूज़ कर रही हूँ डॉट एंड की का, और ये बिल्कुल भी नॉन स्टिकी है, एकदम से एब्जॉर्ब हो जाता है आपकी स्किन पे और आपको बिल्कुल भी चिपचिपाहट या फिर वो स्टिकीनेस ओवर the skin नहीं छोड़ता है। बहुत अच्छा विटामिन सी है। If you are just thinking to invest in some good vitamin C, go for this one. Dot and Key का है, बहुत बढ़िया है। एंड you can see मैंने विदाउट कट और विदाउट एडिटिंग आपको सामने सामने ये दिखाया है कि देखो ये मेरे स्किन में कितनी अच्छी तरह से पेनिट्रेट हो जाता है और बिल्कुल भी स्टिकी नहीं रहता है। बहुत अच्छे से आपके स्किन को ये कवर कर लेता है, बहुत अच्छे से आपके स्किन में पेनिट्रेट हो जाता है। बहुत पोटेंट इंग्रेडिएंट्स हैं इसमें, so you can check this out, आप इसको ट्राई कर सकते हैं। थोड़ा सा अपनी डबल चिन दिखाते हुए, थोड़ा सा अपना फेस को मसाज करते हुए towards upward direction, so that थोड़ा सा जो स्किन है थोड़ी सी टाइटन अप और फर्म दिखे। तो यहाँ पे मैं अपना नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो अपना यूज़ कर रही हूँ that is the Dot and Key का डर्माको का, I am sorry, Derma Co का sunscreen which is the best and OG in my vanity once again. यहाँ पे देखो यार, मैं ये जो थ्री फिंगर रूल है ना बिल्कुल भी अप्लाई नहीं कर रही हूँ क्योंकि मुझे पता है मुझे कितना जो सनस्क्रीन है वो लगाना है एंड एवरीबडी नोज़ कि उसके स्किन पे, उसके नेक पे कितना ही सनस्क्रीन अप्लाई होता है। तो I am not going to follow this three fingers sunscreen rule. यहाँ पे भी देखो मैंने विदाउट कट आप सनस्क्रीन आपके सामने लगाया है। यहाँ पे within seconds, trust me, within seconds it will penetrate in your skin and there will be no white cast over your skin. Guys, if you are seriously seriously want to invest in some good sunscreen ना, go for that. इसके साथ देखो सफ़ेद बाल भी दिखा रही हूँ आप लोगों को, कलर करने का टाइम आ चुका है, कोई ना कर लेंगे थोड़े दिनों में। तो ये सनस्क्रीन यार ले लो, मेरी रिकमेंडेशन है, ट्रस्ट मी, आप इसको आराम से ले लो, बहुत अच्छा सनस्क्रीन है। इसके बाद यार मुझे ना टेंशन हो गई, मैंने तो मॉइस्चराइज़र लगाया ही नहीं और मैं भूल ही गई कि मुझे मॉइस्चराइज़र भी लगाना है। तो कोई बात नहीं, अब क्या कर सकते हैं। अब मैंने सनस्क्रीन के बाद ही अपना पॉन्ड्स का जेल मॉइस्चराइज़र जो है उसको अप्लाई किया है। This is the only moisturiser जो मैं यूज़ कर पाती हूँ क्योंकि इससे मुझे स्वेटिंग नहीं होती है। अदरवाइज़ मेरी स्किन जो है यार बहुत अजीब है, कोई भी मेरा जो है मॉइस्चराइज़र सूट नहीं करता है एक्सेप्ट पॉन्ड्स का gel moisturiser. Even in winters मैं यही लगाती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा स्वेटिंग हो जाती है मॉइस्चराइज़र से। तो मेरा ये फेवरेट है, ओजी है पॉन्ड्स का जेल मॉइस्चराइज़र। अगर आपको भी पसीना आता है गो फॉर this one, बिल्कुल पसीना नहीं आएगा। तो यहाँ पे मैं फिर से अपने ज़ख्म को देखती हुई और अफसोस करती हुई, चलिए लगाते हैं ये डॉट एंड की का ये लिप बाम। बट यार guys, this is the worst one I have ever seen in my life, क्योंकि इसकी जो टेक्सचर है guys, it is so thick और इसमें ना कुछ चंकी पार्टिकल्स है यार। आप जब लिप्स पे लगाते हो ना, आपको ऐसा लगता है कि यार कुछ चुभ रहा है आपके लिप्स पे ना, कुछ चंकी से पार्टिकल्स रह जाते हैं, जो कि मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। And this it's so heavy on your lips कि ऐसा लगता है कि लिप्स पे पता नहीं कोई परत लगा दी, कोई लेयर आ गई है इतनी मोटी सी, which I really don't know. मुझे लिप बाम्स इतने हाईली मॉइस्चराइज्ड और मतलब वो इतने हैवी नहीं लगते। यहाँ पे मैं सोची थी इसको एज चीक टिंट लगा लूँ, लेकिन हालत देखो मैंने फटाफट से इसको मिटा लिया और थोड़ा थोड़ा सा फिर अपनी चीक पे टिंट कर लगा लिया। बट इसको लगाने के बाद मैं इतना पछता रही थी क्योंकि मुझे लग रहा था कि यार मैंने पता नहीं कौन सा मोटी सी और गाढ़ी सी चीज़, थिक सी चीज़ अपने फेस पे लगा ली है, बहुत अजीब सा फील हो रहा था। तो यहाँ पे अब देखो लिया है तो इसको तो यार मुझे यूज़ ख़त्म तो करना ही पड़ेगा, क्या करें, इसको उठा के मैं डस्टबिन में तो फेंक नहीं सकती हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा फ्लॉन्ट करते हुए और पागलपंती करते हुए। तो चलिए, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे do subscribe and bye bye and take care of yourself. और हाँ, खूब सारा पानी भी पीजिए।